नमस्कार, प्रणाम, मैं मधुबाला, आप देख रहे हैं ek news 24। देखिए,
बता दें tejashwi yadav क्या कुछ बोले हैं। यहाँ तक कि tejashwi yadav लगातार nitish kumar रहे, chirag paswan, jitan ram manjhi पर तंज कसते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ तक कि tejashwi yadav इन दिनों अब बढ़ते हुए अपराध को भी लेकर के काफी कुछ बयानबाजी शुरू कर दिए हैं। SC ST आरक्षण में क्रीमी लेयर और सब कैटेगरी के खिलाफ भारत बंद के बीच बिहार के पूर्व डिप्टी CM Tejashwi Yadav ने एनडीए के नेताओं को घेरा है। तेजस्वी ने बुधवार को केंद्रीय मंत्री jitan ram manjhi से सवाल किया है कि वे सुप्रीम कोर्ट के आदेश का समर्थन कर रहे हैं तो खुद बताएं कि वे उनके बेटे संतोष सुमन और परिवार के लोग क्रीमी लेयर में आते हैं या नहीं। उन्होंने मुख्यमंत्री nitish kumar को बेचारा और लाचार करार दिया है। साथ ही chirag paswan से उनके संपन्न दलितों को आरक्षण छोड़ देने वाले बयान पर भी सवाल किए हैं। बिहार में अपराध चरम सीमा पर है, सीएम के बस की बात नहीं है, बिहार चल नहीं रहा है, गृह मंत्रालय कानून व्यवस्था उनके हाथों में है, पूरी तरह फेल हो चुके हैं, मुख्यमंत्री थके हुए हैं, लगातार क्राइम बुलेटिन जा रहे हैं, हत्या, बलात्कार, लूट हो रही है, लोग भयभीत हैं, घर से नहीं निकलना चाहते हैं, घर में घुसकर ही हत्या कर दी जा रही है, पटना जैसे शहर में बम फोड़े जा रहे हैं। पूरी तरह से nitish kumar असमर्थ लग रहे हैं, प्रशासन से इकबाल खत्म हो चुका है, पुलिस के अधिकारी हैं, उनके हाथों में ट्रांसफर पोस्टिंग नहीं है, प्रशासनिक लोग ही तबादला करते हैं, उनसे क्या उम्मीद की जा रही है। डबल इंजन की सरकार है, सब कुछ उनके पास है, फिर भी अपराध इतने बढ़ रहे हैं। नीतीश राज में अपराधियों का मनोबल ऊंचा हो रखा है, जब तक उन्हें पकड़ा नहीं जाएगा, सजा नहीं होगा, तब तक कुछ नहीं होगा। नीतीश के राज्य में न्याय मिलना असंभव हो चुका है। राष्ट्रीय जनता दल आरजेडी के नेता tejashwi yadav ने मीडिया से बातचीत में कहा है कि सुप्रीम कोर्ट का जब आदेश आया था तभी उन्होंने कह दिया था कि इन वर्गों में क्रीमी लेयर प्रावधान नहीं होना चाहिए। दलित समाज में पिछड़ापन रहा है, उसी आधार पर उसे आरक्षण दिया गया। उन्होंने आरोप लगाया कि नरेंद्र मोदी के शासनकाल में दलितों को बांटा जा रहा है और क्रीमी लेयर की बात हो रही है, आरक्षण को खत्म कर दिया जा रहा है। तेजस्वी ने कहा कि हाल ही में कृषि विभाग में 368 पोस्ट को एकल पद करके आरक्षण खत्म कर दिया गया। हमने इसका विरोध किया, लेटरल एंट्री का मुद्दा उठाया तो कुछ ही घंटे में आदेश वापस लेना पड़ा।
संविधान बचा रहे हैं। आरक्षण लोगों को मिलता रहे, यह हम यही चाहते हैं। बिहार विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav ने केंद्रीय मंत्री jitan ram manjhi पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि मांझी कहते हैं वे क्रीमी लेयर के लिए सड़क पर आ जाएंगे, उन्हें बताना चाहिए क्या उनका खुद का परिवार इसमें आता है या नहीं। क्या आंदोलन करने से पहले वो इस्तीफा देंगे? केंद्रीय मंत्री chirag paswan को आड़े हाथों लेते हुए tejashwi yadav ने कहा है कि मांझी के बयान पर उनकी क्या प्रतिक्रिया है। दोनों नेता एक ही गठबंधन एनडीए में हैं, फिर भी दोनों के राग अलग अलग हो रहे हैं। तेजस्वी ने कहा कि ये वही chirag paswan हैं जिनका कई जगह इंटरव्यू है, जिसमें वे संपन्न दलितों को आरक्षण छोड़ने की अपील कर रहे हैं। उन्होंने आरोप लगाया कि एनडीए सरकार लगातार इस तरह का काम कर रही है कि आरक्षण को समाप्त किया जाए। वहां chirag paswan सत्ता के भागीदार हैं। मुख्यमंत्री nitish kumar मुंह में दही जमाकर बैठे हैं, वो लाचार हैं, बेचारे हैं, उनसे कुछ होने वाला नहीं है। तो जैसा कि आपने सुना क्या कुछ tejashwi yadav का साफ तौर पर कहना है, nitish kumar को लाचार बेचारा कहते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं पर अगर हम बात करें jitan ram manjhi को लेकर के, तो jitan ram manjhi को लेकर के भी tejashwi yadav का यही कहना है कि मांझी ही बताएं कि वे उनके बेटे संतोष सुमन और परिवार के लोग क्रीमी लेयर में आते हैं या नहीं। उन्होंने मुख्यमंत्री nitish kumar को भी लगातार निशाने पर लिया है और साथ ही साथ chirag paswan से उनके संपन्न दलितों को आरक्षण छोड़ देने वाले बयान पर भी सवाल खड़े कर दिए हैं।
आप लोगों का क्या कहना है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेगा। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहिए ek news 24। Video पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल ek news 24 को सब्सक्राइब करें। यदि आप हमारे फेसबुक पेज को देख पा रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें। धन्यवाद।